हेलो एवरीवन, तो आज के वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूं कि बिना पैसे खर्च किए हुए महंगे महंगे प्रोडक्ट को बिना यूज़ किए हुए किस तरह से आप घर में स्किन पॉलिशिंग कर सकते हैं। इससे आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ग्लोइंग होगी, स्किन का रंग बहुत ज़्यादा साफ होगा, दाग धब्बे ख़त्म होंगे। वीक में एक बार भी करने से आपको इसका इंस्टेंट Result मिलेगा। तो पूरा मैं इस वीडियो में आपको दिखाने वाली हूँ, तो वीडियो में एंड तक ज़रूर बने रहिएगा। उससे पहले दोस्तों, अगर आप मुझे फर्स्ट टाइम देख रहे हो, फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पर आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, बेल बटन को प्रेस कीजिएगा, ऑल का ऑप्शन सेलेक्ट कीजिएगा ताकि मैं जब भी वीडियो डालूं आपको उसका नोटिफिकेशन मिल पाए। ये सब कुछ फ्री है, वीडियो अच्छा लगे तो शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। सबसे पहले हम करेंगे क्लींजिंग। तो क्लींजिंग के लिए आपको लेना है दूध, चाहे आप रो मिल्क ले लीजिए, कच्चा दूध, या फिर आपके पास जो बॉयल मिल्क है उसको ठंडा करके भी यूज़ कर सकते हैं। तो जो दूध होता है उसमें लैक्टिक एसिड होता है जो कि आपकी स्किन को बहुत ज़्यादा अच्छा कर देता है। इसमें हम ऐड करेंगे लेमन। तो लेमन में होती है ब्लीचिंग प्रॉपर्टीज जो कि आपके चेहरे के दाग धब्बों को, सन टैन को ख़त्म कर देती है। जब हम इसमें लेमन जूस ऐड करेंगे तो जो दूध है वो फट जाएगा, उसका जो लैक्टिक एसिड है वो एक्टिवेट हो जाएगा जो कि आपकी स्किन को बहुत अच्छा कर देगा। तो इसके बाद आपको इसमें ऐड करना है एक्स्ट्रा वर्जिन कोकोनट ऑयल की दो से तीन ड्रॉप, जो कि आपकी स्किन को अमेजिंग स्किन पॉलिशिंग का काम देगी। तो दोस्तों, मार्केट में बहुत सारे जो है क्लींजिंग आते हैं महंगे महंगे, तो ये सारे क्लींजिंग जो महंगे महंगे आप लेते हो ना उसको मात देता है। इसको आप मॉर्निंग में और नाइट में अगर आप दोनों टाइम यूज़ करते हो अपने skin care रूटीन में तो आपको बहुत ही अच्छा Result मिलेगा। और ये मेरा फेवरेट है, इसको जो मैं है मॉर्निंग में और नाइट में ज़रूर यूज़ करती हूँ, तो आप भी ज़रूर यूज़ कीजिएगा। पूरे फेस पर अच्छी तरह से लगाइएगा, आंखों के डार्क सर्कल्स भी इससे जाएंगे। दो मिनट आपको मसाज करनी है। तो अब हम करेंगे अगला स्टेप, जो कि हम अपने फेस को स्क्रब करेंगे। इसके लिए आपको लेना है कॉफ़ी। तो कॉफ़ी में होती है एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज़ जो कि हमारे चेहरे के रिंकल्स को ख़त्म करती है। और इसमें मैंने ऐड किया है थोड़ा सा एक्स्ट्रा वर्जिन कोकोनट ऑयल जो कि स्किन पॉलिशिंग का काम करेगा। और इसके साथ साथ आपको इसमें ऐड करना है हनी का। हनी के बाद हम इसमें दो से तीन ड्रॉप ऐड करेंगे लेमन जूस की। अच्छी तरह से मिक्स करेंगे, हमारा ये स्किन पॉलिशिंग स्क्रब बनकर तैयार हो जाएगा। ये इतना ज़्यादा अच्छा होता है कि आपको इंस्टेंट Result मिलेगा। अगर आपको कहीं भी जाना है इंस्टेंट आप इसको यूज़ करेंगे ना, अमेजिंग Result मिलेगा। इसको मैं अपने हाथों के ऊपर भी लगा रही हूँ क्योंकि हाथों के नक्कल्स भी काले हो जाते हैं, तो आपको अच्छी तरह से मसाज कर लेनी है। तो इसके बाद हम करेंगे तीसरा स्टेप। तो देखिए, इसको आप बना कर ना फ्रिज में रख ले सकते हैं और जब आपको नहाना है ना, पूरी बॉडी के ऊपर इसको लगाएंगे ना तो एकदम से आपकी जो स्किन है ना बहुत ज़्यादा अच्छी होने वाली है। तो इसको बनाने के लिए आपको लेना है मुल्तानी मिट्टी वन टेबल स्पून, हाफ टेबल स्पून लेना है कॉफ़ी पाउडर का। इसमें आपको हाफ टेबल स्पून ही ऐड करना है एक्स्ट्रा वर्जिन कोकोनट ऑयल का, जो कि परफेक्ट होता है सभी स्किन टाइप के लिए। इसमें आपको ऐड करना है इसके बाद दही का। सारी ही चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद आपकी देखिए बहुत ही एक ये पैक प्लस आपकी क्रीम बनकर तैयार हो जाती है। बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट आपकी स्किन को कर देगी।
इसको आप अच्छी तरह से अपने फेस के ऊपर लगा लीजिएगा, नेक के ऊपर, हाथों के ऊपर भी यूज़ कर सकते हैं, पूरी बॉडी के ऊपर भी यूज़ कर सकते हैं। दो से तीन मिनट मसाज कीजिएगा, दस मिनट छोड़ दीजिएगा। दस मिनट के बाद अपने फेस को वॉश कर लेना है। वॉश करने के बाद आप Result देख सकते हैं। इसके बाद आप हल्की सा मॉइस्चराइज़र या फिर एलोवेरा का यूज़ कर सकते हैं। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। Love you all, bye bye.